हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में हम बात करेंगे PAK versus ENG Dream11 stats plus info, यानी पाकिस्तान इंग्लैंड के बीच में जो मैच नंबर टू आज खेला जाएगा, इनकी इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है टी ट्वेंटी मैचेस की वर्ल्ड कप से पहले, उसका मैच टू। लेकिन सबसे पहले दोस्तों, जो लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, दो लाख पंद्रह हज़ार लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ चुके हैं, आप भी वहाँ का हिस्सा बन जाए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिल जाते हैं, पिच न्यूज़ मिल जाता है, टॉस टाइम काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आ जाती है। वेन्यू की बात करूँ तो नेशनल स्टेडियम कराची में मैचेस हो रहे हैं। कराची का जो ग्राउंड है एक अच्छा हार्ड सरफेस है, जहाँ पे आपको एक अच्छा डिसेंट बाउंस देखने को मिल जाता है। पीएसएल में यहाँ काफ़ी ज़्यादा रन हुए थे, दो सौ भी पाँच बार ब्रीच हो गया था पंद्रह मैचेस में। हालांकि जो इस सीजन मैच हुआ पाकिस्तान इंग्लैंड का, उसमें 158 पाकिस्तान ने स्कोर सेट किया, जबकि लग रहा था एक टाइम पे 180 जाएगा, बट इंग्लैंड ने उसे ईजीली चेस करके दिखा दिया कि पिच पे बल्लेबाजी करना काफ़ी आसान है। अगर आप देखोगे ग्यारह में से छः विकेटें फास्ट को, पाँच स्पिन को गई थी। परफॉर्मर्स कौन रहे थे? रिजवान ने सिक्सटी एट किए थे, एलेक्स हेल ने 53, हैरी ब्रुक ने 42 not out, Babar Azam 31, Luke Wood तीन विकेट, उस्मान कादिर दो विकेट और आदिल रशीद भी दो विकेट लेके गए थे। मैच वन की अगर हम बात करें पीएसएल के, उसमें लो स्कोरिंग गए थे, लेकिन उसके बाद से आप देखना सभी हाई स्कोरिंग मैचेस गए थे। समरी मैंने आपको लास्ट मैच में दी थी, 171 में से 99 फास्ट को विकेट, 61 स्पिन को विकेट गई थी। बाकी इंटरनेशनली भी आप देखोगे यहाँ जो उससे पहले मैच हुआ था, रिजवान और बाबर ने अच्छा किया था और पाकिस्तान का 200 रन भी यहाँ पे चेज करने का स्कोर बन गया था, जिसमें रिजवान और बाबर ने बढ़िया इनिंग्स खेली थी। इस वेन्यू पे तो वैसे ही बाबर का रिकॉर्ड अच्छा है, सात मैच में तीन अर्धशतक है। रिजवान के तीन मैचेस में बहुत ही बढ़िया रिकॉर्ड है, तीन अर्धशतक यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट I think यहाँ पे चार मैच होने चाहिए, चार मैच इसको आप मान के चलो, चार मैच में उनके तीन अर्धशतक है, ये सही रिकॉर्ड होना चाहिए। हैदर अली है जिन्होंने अच्छा किया है, चार मैच में 110 रन है इस ग्राउंड पे। अगर देखोगे एवरेज छत्तीस की खराब नहीं है, एक हाफ सेंचुरी भी है। बाकियों का भी आप रिकॉर्ड देख सकते हो। बॉलिंग में मोहम्मद वसीम तीन मैच आठ विकेट, शदाब छः मैच आठ। तो अगर ये टीम में आते हैं खास ध्यान रखना, बाकियों का रिकॉर्ड एक बार आप नज़र डाल सकते हो। टोटल हेड टू हेड में यहाँ पे भाई इंग्लैंड ने काफ़ी ज़्यादा अच्छा किया है, पंद्रह मैचेस इंग्लैंड जीता है, छः बार पाकिस्तान जीता है, तो इससे आप समझ सकते हो इंग्लैंड को एडवांटेज रहता है। बाबर आजम नौ मैच तीन सौ छः, हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है। रिजवान नौ match two seventy four, head to head में अच्छा रिकॉर्ड है, ठीक है। बटलर अभी इंजर्ड है, नहीं खेलेंगे। इसके अलावा मोइन अली और डेविड मलान का नाम है। बॉलिंग में आदिल रशीद बारह मैच में चौदह विकेट, शदाब छः मैच में दस। अगर शदाब आते हैं सीधा सीधा टीम में लेने पड़ेंगे, इंपॉर्टेंट है। Then Haris Rauf, Moeen Ali, Mohammad Hasnain और डेविड विली का भी नाम आपको मिल जाएगा हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में। दो पिछले मैच आप कल के मैच जो हमने यहाँ पे पाक वर्सेस इंग्लैंड कवर किया था, उससे पहले का भी अगर आप दो मैच देखना चाह रहे हो, ये दो मैच आपको देखने को मिल रहे हैं, आप गो थ्रू कर सकते हो। तो दोस्तों रिजवान ने फर्स्ट मैच में इंपॉर्टेंट 68 कर दिए, बाबर आजम ने 31, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान का स्कोरिंग नहीं हुआ। ये आपको दिखाता है कि आपके लिए इंग्लैंड का डेथ बॉलर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो काम आपको लास्ट मैच में ल्यूक वुड ने करके दिया।
जो डेथ में गेंदबाजी करेगा इंग्लैंड से वो इंपॉर्टेंट होने वाला है, वो मैं कोशिश करूंगा टॉस पे कंफर्म कर दूं आपको। रिजवान और बाबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बल्लेबाज है। Then Haider Ali, Shan Masood, Iftikhar Ahmed. Iftikhar Ahmed को लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं करवाई गई, जो मेरे हिसाब से बाबर आजम का बहुत खराब मूव था, क्योंकि सामने की टीम में पांच लेफ्ट हैंडर थे टॉप सेवन में और वो आउट करने के लिए ला ही नहीं रहे थे ऑफ ब्रेक बॉलर को। बाकी यहाँ पे उस्मान कादिर ने इनके लिए चार ओवर करके दो विकेट लिए, सातवां, नौवां, ग्यारहवां और तेरहवां ओवर किया उस्मान कादिर ने। हारिस रऊफ ने अच्छी बॉलिंग करी, एक विकेट मिला। दहानी ने एक विकेट निकाला था फिल सॉल्ट का थर्ड ओवर में। बाकी यहाँ पे मोहम्मद नवाज और नासिम शाह ने भी पूरे पूरे ओवर किए। ये फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख रहे हो पाकिस्तान के। अभी मैं आपको इंग्लैंड की टीम पे लेके चल रहा हूँ, जिनकी टीम ने पहले मैच में विजय हासिल करी एलेक्स हेल्स की बदौलत, हैरी ब्रूक की बदौलत और साथ में बहुत important bowling of Luke Wood and Adil Rashid. दोनों ने बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी, स्पेशली आदिल रशीद की जो दो इंपॉर्टेंट विकेट्स थी बहुत काम किया ही। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इनके लिए डेथ बॉलिंग में ल्यूक वुड आए थे अठारहवां बीसवां ओवर करने। सो ल्यूक वुड आपके लिए डेब्यू पे ही मैन ऑफ द मैच बन के गए, इंपॉर्टेंट प्लेयर बन गए थे, प्लेयर ऑफ द मैच बन गए थे। ये आप इंग्लैंड का हर प्लेयर का देख रहे हो टोटल स्टैट्स। देखो दोस्तों, फर्स्ट मैच में मैंने आपको बताया था बटलर इंजर्ड है, ये अभी भी इंजर्ड है, लेकिन अब इस मैच में रीस टॉपले, सैम क्यूरैन, सैम क्यूरैन तो पहले भी खेलते, क्रिस वोक्स और एक फास्ट बॉलर और थे जो इंजर्ड थे, मार्क वुड, इनमें से किसी की भी वापसी हो सकती है और जो भी वापस आए वो इंग्लैंड का फर्स्ट चॉइस है वर्ल्ड कप के लिए। ध्यान रखना, ल्यूक वुड स्क्वाड में नहीं है, Chris Woakes, Reece Topley, Mark Wood ये स्क्वाड में है, ध्यान रखना वर्ल्ड कप के, ठीक है। तो ये फर्स्ट चॉइस बन जाएंगे। प्लेयर मैचअप्स आप देख सकते हो, मैंने अपडेट कर दिया है। बेसिकली हैरिस रऊफ ने लास्ट मैच में भी एलेक्स हेल्स को आउट किया है, दो बार आउट किया टोटली। शाहनवाज दहानी ने फिल सॉल्ट को दो बार टोटली आउट किया सात गेंदों में, including last match. Malan I think last match में उस्मान कादिर पे आउट हुए थे, वो भी मैंने अपडेट किया है। हैरी ब्रूक अच्छा खेले थे, Will Jacks खेले नहीं थे, मोइन अली को ज़्यादा मौका नहीं मिला था। बाकी बाबर आजम आदिल रशीद का तीसरी बार शिकार हुए, इंक्लूडिंग लास्ट मैच में थर्ड टाइम शिकार हुए हैं, ध्यान रखना। ये आपको मैंने उस लास्ट वीडियो में भी बोला था, आदिल के आगे तंग रहते हैं, इवन राशिद खान के आगे थोड़े तंग रहते हैं। इससे आपको पता लगता है बाबर कई बार लेग स्पिनर्स पर फंस जाते हैं। बाकी रिजवान मोइन अली के आगे आउट हुए थे, शान मसूद आउट हुए थे आदिल रशीद के सामने पहली ही गेंद पे, ठीक है। ये जब आदिल ने इनको पहली गेंद डाली अपनी तो उसी पे आउट हो गए थे। बाकी शदाब के आगे आप देखो तो रिकॉर्ड ठीक ठाक है सबका, लेकिन शदाब खेले नहीं थे। तो इफ्तिकार अहमद ये आउट हुए थे ल्यूक वुड पे लास्ट ओवर में, खुशदिल शाह खेले थे लेकिन इनको बहुत ही कम बल्लेबाजी मिली थी, पाँच बॉल पाँच ही रन कर पाए थे इनफैक्ट। आसिफ अली आप देखोगे डेविड विली के आगे दो बार वनडे में आउट है, लेकिन लास्ट मैच खेले ही नहीं थे। इस स्मॉल ब्रीफ में मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया। अभी हम चलते हैं एक्सचेंज ट्वेंटी टू पे, जिसे डाउनलोड नहीं करी डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक रखा गया है टेलीग्राम का भी और एक्सचेंज ट्वेंटी टू का भी। इसमें जो बाय ऑप्शन है उसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं, जैसे मुझे इफ्तिकार एक ठीक ऑप्शन लग रहा है, लेकिन एक प्रॉब्लम है, इफ्तिकार को बॉलिंग नहीं मिली तो ये प्रॉब्लम बन जाती है, इनकी स्कोरिंग का श्योरिटी नहीं है कितनी स्कोरिंग करे, और लास्ट मैच में इनको ओवर नहीं मिले, ठीक है। अगर पाकिस्तान की पहले बॉलिंग आती है तो हैरिस रऊफ आपके लिए अच्छे ऑप्शन बन जाएंगे, क्योंकि ये डेथ बॉलर है, जैसे ल्यूक वुड डेथ बॉलर है, हैरिस रऊफ भी डेथ बॉलर है, ठीक है।
Then Phil Salt thirty eight में ख़राब ऑप्शन नहीं है, ज़्यादा नहीं लूँगा लेकिन दो ही शेयर ले रहा हूँ क्योंकि भाई विकेट कीपिंग और ओपनिंग दोनों कर रहे हैं और थोड़े कई बार जल्दी विकेट दे देते हैं, बट प्लेयर बढ़िया है, इनफॉर्म करके आ रहे हैं, अच्छे खासे स्कोर। बाकी यहाँ पे सैम क्यूरैन और मोइन अली में मोइन अली एक अच्छा ऑप्शन है, थोड़ा नीचे जरूर आ रहे हैं लेकिन थर्टी सिक्स में ख़राब ऑप्शन नहीं है। बाकी के भी मैं आपको जो पिक्स है, इतने सारे मैचेस आ रखे हैं, मैं आपको कहाँ बता दूंगा, टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। दोस्तों विकेट कीपिंग में आपके पास दो स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइसेस आ रही है, दोनों अपनी अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग कर रहे हैं, मिस्टर नमक यानी फिल सॉल्ट और मिस्टर रिजवान। मोहम्मद रिजवान की जो फॉर्म है लाजवाब है, एशिया कप से अच्छा करते आ रहे हैं, उनको लेना इंपॉर्टेंट है। साथ में मैंने सॉल्ट को भी लिया है, काफ़ी लोगों ने सॉल्ट को छोड़ा भी है, तो ये डिसीजन आपके ऊपर रहेगा आप सॉल्ट को ले रहे हैं कि नहीं, लेकिन मैं पर्टिकुलरली इनको लेना पसंद करता हूँ क्योंकि विकेट कीपिंग के साथ मुझे ओपनिंग भी दे रहे हैं और विकेट ऐसी है कि भाई स्कोरिंग होनी चाहिए। फिर मैंने यहाँ पे बाबर आजम को लिया है, पाकिस्तान के मेन ओपनर और सबसे लाजवाब खिलाड़ी। थोड़ा सा एशिया कप से फॉर्म खराब है, लेकिन आपको पता है अगर ये टिक जाते हैं तो इनका स्कोर बड़ा लगता है, ठीक है। एलेक्स हेल्स इंग्लैंड की वापसी करी है इन्होंने, तीन साल बाद आते ही फिफ्टी लगाया। हालांकि अगर आपने इनकी इनिंग्स देखी थी, इनके कैचेस ड्रॉप हुए थे, स्टिल इनको बैक कर रहा हूँ क्योंकि ओपनिंग सिचुएशन पे है, लास्ट मैच में भी इन्होंने हमें अच्छे पॉइंट्स दे दिए थे। डेविड मलान की बात करूँ, अगेन ओपनिंग पे है, माफ़ करना नंबर थ्री पे है। ओपनिंग पे कहाँ पे थे? ट्रेंट रॉकेट्स के लिए थे एलेक्स हेल्स के साथ। ये दोनों ने ओपनिंग करी थी ट्रेंट रॉकेट्स के लिए द हंड्रेड में और बहुत ज़्यादा लाजवाब आप कह सकते हो तालमेल है। तो अगर और है भी लेफ्ट हैंड राइट हैंड क्योंकि मलान लेफ्ट हैंडेड है, अगर जल्दी विकेट गिर जाती है सॉल्ट की तो इन दोनों से भी आप बड़ी पार्टनरशिप एक्सपेक्ट कर सकते हो। मैंने मलान और हेल्स दोनों को रखा है। हैरी ब्रुक थोड़ा लेट ऑर्डर में है, अगर यहाँ पे आप लेना चाहो ले सकते हो क्योंकि ये प्लेयर बहुत सॉलिड है। इनको सुपर किंग्स की टीम ने अभी लिया है, I think Johannesburg Super Kings और केपटाउन सुपर किंग्स में नाम भूल रहा हूँ, लेकिन ये South Africa T twenty league में आपको सुपर किंग्स फ्रेंचाइजी से, जिनकी चेन्नई सुपर किंग्स भी है आईपीएल में, उन्हीं ओनर्स के थ्रू खेलते दिखेंगे। शान मसूद और बेन डकेट भी है, दोनों अच्छे प्लेयर है, टू डाउन पे लेफ्ट हैंडेड प्लेयर दोनों आपको अपनी अपनी टीम से मिल जाएंगे, ठीक है। Then Haider Ali one down है, लेकिन मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा क्योंकि इनकंसिस्टेंट है, इनको मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा। इनकंसिस्टेंसी है लेकिन कहीं ना कहीं आपको बता दूं कि जब ये प्लेयर चलता है ये बीस पच्चीस गेंदों में भी बड़ा इंपैक्ट करता है। खुशदिल शाह भी काफ़ी नीचे आ रहे हैं, बॉलिंग से ज़्यादा मैं उम्मीद रख नहीं रहा, ठीक है, क्योंकि लेफ्ट हैंडर बहुत है सामने और ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं। बाकी Asif Ali, Will Jacks, J'den Cox खेलते भी हैं तो नीचे आने की उम्मीद है ज़्यादा इस सिचुएशन में, क्योंकि टीम्स अभी ऐसी हैं कि टॉप ऑर्डर तो इनका यही रहेगा। ऑलराउंडर्स में मोइन अली आपको चाहिए ही चाहिए, आपको ये आपको फोर डाउन पे दे देंगे काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी, प्लस आपको दो ओवर लास्ट मैच में दिए, हो सकता है दो के तीन हो जाए, हो सकता है दो के चार हो जाए, हो सकता है दो का एक ओवर भी हो जाए, बट ऑलराउंडर है, क्रूशल प्लेयर, इनको मैंने लिया है। Then Nawaz, Curran, Iftikhar, मैंने आपको पहले मैच में भी बोला था, अब भी बोल रहा हूँ, situation wise Iftikhar Ahmed premium choice है, बट इनको लास्ट मैच में जीरो ओवर मिले। जब आप देखोगे इंग्लैंड की टीम, उनके टॉप फाइव में आपको टॉप सेवन में इनफैक्ट पांच लेफ्ट हैंडर देखने को मिल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल टॉप एट में कह लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि एट पे है विली, एक लेफ्ट हैंडर ये रहे विली, एक लेफ्ट हैंडर क्यूरैन, देन आपको लेफ्ट हैंडेड में बेन डकेट लेफ्ट हैंडर मिल रहे हैं, डेविड मलान लेफ्ट हैंडर मिल रहे हैं, चार तो यही हो गए, ठीक है। मोइन अली को कैसे भूल सकते हैं, पांच लेफ्ट हैंडर हो गए टॉप एट में। तो उस हिसाब से भाई ऑफ ब्रेक बॉलर को क्यों नहीं लेके आया जा रहा, मैं थोड़ा सा हैरान परेशान हूँ। मेरे हिसाब से ऑफ ब्रेक बॉलर का इफ्तिखार अहमद का काम रहेगा, तो ये चीज़ का आप ध्यान रख के चलना। फिलहाल मैं नवाज़ और सैम क्यूरैन को लिया हूँ। नवाज़ को बल्लेबाजी से भी प्रमोशन मिल जाता है, वैसे बॉलिंग बहुत अच्छी है उनकी, और सैम क्यूरैन तो लाजवाब है ही, आपको ओवर देंगे और फिनिशिंग भी अच्छी करते हैं, ठीक है। डेविड विली के लिए मेरे पास जगह नहीं है क्योंकि मैं दो विकेट कीपर ले चुका हूँ, सेम गोज फॉर इफ्तिखार। लेकिन अगर शदाब खेल जाए हंड्रेड परसेंट मेरी टीम में रहेंगे, मैं शदाब के बिना नहीं जाऊँगा। इवन क्रिस वोक्स अच्छे पिक है, अगर खेल जाए तो अच्छे फास्ट बॉलर हैं। बॉलिंग में दोस्तों हैरिस रॉफ मेरी फर्स्ट चॉइस रहेंगे, पाकिस्तान के डेथ बॉलर, देन इंग्लैंड के डेथ बॉलर ल्यूक वुड मेरी सेकंड चॉइस रहेंगे। अब हमारे पास मुश्किल चॉइस आती है, आदिल रशीद जिन्होंने लास्ट मैच में दो बड़ी विकेटें निकाली, नसी या शान मसूद और बाबर आजम की, या नसीम शाह जो कि पाकिस्तान के अच्छे फास्ट गेंदबाज है, या उस्मान कादिर जो दो विकेट निकाल के गए। मैं ज़्यादा कंफ्यूज हूँ आदिल रशीद और नसीम शाह में, लेकिन फिलहाल मैं आदिल रशीद के साथ गया हूँ, मैंने इनको सिलेक्ट किया है। आप पास ये भी चॉइसेस है। रिचर्ड ग्लीसन ने दो ही ओवर किए, शाहनवाज दानी ने ज़रूर ट्वेंटी ओवर किया, बट वो हर बार नहीं होगा। सिचुएशन ऐसी थी कि हार रही थी पाकिस्तान, तो उनको अपने main bowler death bowler Haris Rauf को पहले लाना पड़ा। बाकी टॉपले अगर आ जाए, टॉपले टॉप बॉलर है इंग्लैंड के, ध्यान देना। और इनके पास हाइट भी बहुत अच्छी है, गति भी अच्छी है, बाउंस भी मिलता है और हार्ड सरफेस है, एज लगा के कीपर को इन्वॉल्व करके कैचेस निकाल सकते हैं, ठीक है। शॉर्ट में मैंने आपको ज़्यादा टाइम लिया ही नहीं है, ग्यारह मिनट की ये वीडियो रही है, सब कुछ बता दिया है। कप्तानी वाइस कप्तानी की आपको बात करूं, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, मोइन अली, ये तीन है premium choices. Grand league captaincy आप दे सकते हो फिल सॉल्ट को, लेकिन हाँ स्मॉल लीग में आपके लिए बेस्ट चॉइसेस मोइन अली, बाबर और रिजवान है। मैंने लास्ट मैच की तरह कैप्टनसी रिजवान को दी है और वाइस कैप्टनसी मैंने दी है मोइन अली को, लेकिन बाबर आजम भी अच्छी चॉइस है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू दोस्तों आपको कुछ हेल्प होगी। अगर आपको लगता है कुछ सीखा है तो डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम में ज़रूर आ जाओ, फाइनल अपडेट वहीं आपको मिलेगा। चलिए अगली वीडियो में मिलता हूँ।